सर्वेभ्यो नमो नमा, नमस्कार, स्वागत है आपका सरल संस्कृत सुगम संस्कृत में और मैं हूँ प्रतिभा दिक्षित। इस वीडियो में हम महाभारत के विशे में अध्यन करने वाले हैं, भारतिय संस्कृती को, संस्कृत साहित्य को प्रभावित करने वाले जो दो महतुपून ग्रंथ हैं, जो आधार शिलाएं हैं, रामयन और महाभारत. उन में से महाभारत का किस तरह का प्रभाव है, क्या-क्या महाभारत की विशेष्टाएं हैं, क्या महाभारत के बारे में महतुपून हैं, किस तरह से प्रशन यहां से परिक्षा में पूछा जाता है, इन सभी विशेयों का अध्यन हम इस वीडियो में करने वाले हैं. इससे पहले हम लौकिक साहित्य में रामायन के विशे में पढ़ चुके हैं, वैदिक साहित्य का अध्यन कर चुके हैं, व्याकरण के बहुत सारे विशयों का अध्यन कर चुके हैं, सांख्य दर्शन का अध्यन कर चुके हैं, इसके अतरिक और भी बहुत सारे वीडियो चैनल पर हैं तो अगर अभी तक आपने वो वीडियोज नहीं देखे हैं तो आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट से वहाँ पर देख सकते हैं डेस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक मैं दे दूँगी तो आईए प्रारंब करते हैं महाभारत महाभारत विश्व साहित्य में सबसे बड़ा ग्रंथ है इसमें एक लाग से अधिक शलोक हैं इसलिए इसको शत साहस्त्री सहीता भी कहा जाता है और इसके विशे में कई बार प्रशन पूचा जा चुका है आगे भी पूचा जा सकता है कि शत साहस्त्री सहीता के नाम से प्र यहां पर आपको हर तरीके की रचनाय मिल जाएंगी, हर प्रकार की रचनाय मिल जाएंगी, विश्व का सबसे प्राजीन तम ग्रंथ, रिगवेद भी संस्कृत साहित्य में प्राप्त होता है, विश्व साहित्य का सबसे बड़ा ग्रंथ महाभारत भी यहां पर प्राप्त हो रामायन के विशे में हमने पढ़ा था कि उसका भी सांस्कृतिक एतिहासिक इत्यादिक महत्व है लेकिन सबसे अधिक जो रामायन का महत्व है वो है साहितिक दृष्टी से और जो महाभारत है उसका सांस्कृतिक विशेयों की दृष्टी से महत्व है ये इतना बड़ा ग्रंथ है एक लाग लोग हैं इसमें तो आप समझ सकते हैं कि इसमें कितने प्रकार के विशयों का वरणन किया गया है तो इसको सांस्कृतिक विशयों का विराट कोश भी कहा जाता है और आचार की सहीता भी कहा जाता है इसमें एतिहासिक महाकाव्य इसको विशेश रूप से माना जाता है क्योंकि इसमें एतिहासिक इतिहास से संबंदित विशेयों की प्रधानता है विशय छेत्र विश्त्रित होने के कारण इसके विशय में कहा जाता है कि यतन भारते तन भारते कि जो भारत में अर्थात महाभारत में नहीं है वो भारत में नहीं है भारत वर्ष में नहीं है इसका तात्परिय है कि इसमें सारे विशयों का विवेचन आपको मिल जाएगा जो यहां पर है जो महाभारत में है वो ही अन्यत्र है और जो यहां नहीं है वो कहीं भी नहीं है तो यह इसकी विशे का वैविद्ध्य है विशे की विस्त्रित्ता है कि इसका जो विशे शेत्र है वो इतना विस्त्रित है इसके रचियता जो है वो कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास माने जाते हैं ये एक मुनी है जिनका शामरंग होने के कारण जिनको कृष्ण कहा गया वेदों का विभाजन करने के कारण इनको वेदव्यास कहा गया और यमुना ग्वीप परुत्पन होने के कारण इनको द्वैपायन कहा गया तो कुछ विद्वानों का ऐसा मत है कि कृष्ण द्वैपायन वेद्व्यास इनका नाम नहीं होकर इनकी उपादी है तो आप कैसे भी समझ सकते हैं अगर प्रिश्ण पूछा जाए महाभारत के रचियता कोन है तो कृष्ण द्वैपायन वेद्व्यास इनकी माता का नाम सत्यवती था और इनके पिता थे पाराशर इनके विशे में ऐसा प्रसंग आता है कि तीन वर्षों के कठिन परिश्रम के पश्चात इनों ने महाभारत की रचिना की त्रिभी वर्षै सदोथाई क्रिश्ण द्वैपायनों मुनि महाभारतम माख्यानम कृतवान इदम उत्तमम कि तीन वर्षों के अत्यदिक परिश्रम से ये उत्तम कावे की रिचना कृष्ण द्वैपायन मुनी ने की है। इसका जो प्रमुख रस है वो है शांत रस। अब आपको ऐसा लगेगा कि महाभारत में पांडवों और कौर्वों के युद्ध का विवेचन है किन्तु। कि अत्यदिक भूमी का है यहां पर बहुत बड़ी भूमी का है तो यहां महाभारत की जो नायक है वो है श्री कृष्ण। महाभारत अठारे पर्वों में विभक्त है और परिशिष्ट के रूप में इसमें हरिवन्ष पर्व भी प्राप्त होता है। अर्थात 18 पर्व तो हैं इसमें और इसके अतिरिक एक परिशिष्ट के रूप में पर्व प्राप्त होता है। खिलकातात परिया है ये वेदो के विशे में भी हम पढ़ चुके हैं खिलकातात परिया है प्रक्षिप्त जो बाद में जोडे गए हैं जो मूल ग्रंथ में नहीं थे। तो ऐसा एक हरिवंष पर्व भी यहाँ पर प्राप्त होता है और इसके विशे में भी कई बार परिक्षा में प्रश्ण पूछ लिया जाता है कि महा भारत का परिशिष्ट पर्व कौनसा है इस प्रकार से या फिर महा भारत का मुख्य पर्व नहीं है तो उसमें इन 18 पर्व जो है इसको वैशंपायन ने जनमिज्य को सुनाया था इसका भी आप याद रखिए क्योंकि इसके विशे में भी कई बार प्रिशना आता है कि हरिवन्ष पर्व को किसने किसको सुनाया तो वैशंपायन ने जनमिज्य को सुनाया इसमें भगवान श्री कृष्ण का जीवन चरित वर्नन है उनके वनशादी की कथा इसमें वर्नित है महाभारत के तीन प्रिसिद्ध संसकरण प्राप्त होते हैं जैसे रामायन के विशे में हमने बढ़ा था कि उसके चार प्रिसिद्ध संसकरण है इसी प्रकार महाभारत के तीन स्थानों से अलग-अलग पाठ प्रकाशित होते हैं और वो संसकरण है कलकत्ता संसकरण, बंबई संसकरण और मदरास संसकरण इन में से जो कलकत्ता संसकरण है वो हरिवंश पर्व के सहित प्राप्त होता है बंबई संसकरण में हरिवन्ष पर्व का अभाव है और गीता प्रेस गोरकपुर से जो संसकरण प्रकाशित होता है वो बंबई संसकरण ही है इसके अतिरिक्त बंबई संसकरण की एक और ये विशिष्टा है कि ये नीलकंठ द्वारा रचित टीका के सहित प्राप्त होता है और अलग अलग जगे से प्रकाशित होने के कारण ये तीन संस्करण महाभारत के प्रिसिद्ध हैं। फिर जब इसमें थोड़े थोड़े आगे बढ़ते गए तो इसका विकास एक क्रम से हुआ है। इसके अंतरगत अधर्म पर धर्म की विजय का निरूपन किया गया है। और ये जो जय है जो ऐसा माना जाता है कि मूल महाभारती इसका जो प्रारंब है वो महाभारत की वर्तमान में जो प्राप्त है उसके आदी पर्व के 65 अध्याय से ये प्रारंब होती है। जय के पश्चात इसमें कुछ और श्लोक जोड दिये गए और फिर ये भारत के नाम से प्रिसिद्ध हुई। इसमें 24,000 लोक थे इसमें उपाख्यानों का आभाव था इसमें जो मुख्यकता है कौरव पांडवों के युद्ध की उसका वर्णन था इसमें उपाख्यान नहीं थे। जिस जय को व्यास के मुख से वैशमपायन ने सुना उसी जय को वैशमपायन ने नाग यग्ये के अवसर पर जनमिज्जे को सुना दिया। तो वहाँ पर उन्होंने जैसे जैसे जनमिज्य ने इसके विशे में कुछ प्रश्ण पूछे वे शंपायन ने उसके उत्तर दिये तो इस प्रकार ये जो जय थी 88 स्लोग की ये बड़ी होकर 24,000 स्लोग की हो गई और इसको भारत के नाम से जाना जाने लगा आदी पर्व के 61 अध्याय से इस भारत का प्रारंब होता है तीसरा जो इसका विकास का क्रम था उसके रूप में हमारे सामने महाभारत आई महाभारत का तातपरिय है महत्वात भारवत्वात्च महाभारतम उच्यते कि इसकी महत्ता के कारण इसके विस्तृत रूप के कारण इसको महाभारत कहा जाता है इसमें लगवग एक लाक्ष लोक हैं इसमें उपाख्यानों का भी वर्णन है ऐसा माना जाता है कि जन्मिज्य के बाद वो जो भारत थी उसकी परंपरा आगे चलती रही और फिर नैमिशा रण्य में 12 वर्षी एक यग्य संपन हुआ उसमें सौती रिशी ने शौनकादी रिशीयों को इसको सुनाया उसके पश्यात अब जो महाभारत प्राप्त होती है वो इस रूप में प्राप्त होती है तो ये महाभारत के विकास के तीन करम है जय भारत और महाभारत इनको आप अच्छे से याद रखिए किस ने किसको सुनाया इसके संबंद में भी इसमें से कई बार प्रिश्ण पूछ लिया गया है और आगे भी पूछा जा सकता है अब वर्तमान में जो शत साहिस्त्री सहीता है एक लाक्ष लोक वाली जो महाभारत है उसकी विशेवस्तु क्या है किस प्रकार उसका परवों में विभाजन है और उनके अंदर क्या वर्णन है उसको एक बार संक्षिप्त रूप से हम यहाँ पर देखेंगे तो इसमें अठारे परव हैं और सो उप परव हैं इन परवों के नाम आप अच्छे से याद कर लीजिए क्यूंकि यहां से कई बार प्रशन पूछ लिया जाता है तो आप एक दो बार जब इनको आँखों से निकालेंगे तो आपको यह आराम से याद हो जाएंगे कोई मुश्किल काम नहीं है बिल्कुल इजी नाम है और दूसरी बात यह है कि जब आप परव के अनुसार इनकी विशेवस्तु को देख लेंगे तो वो जब कथा आपके अठारे नाम हैं याद करने के तो आप उनको पांच-पांच के जोडे में चार-चार के जोडे में याद कर सकते हैं और अगर आप ऐसा याद करेंगे तो आप आसानी से याद कर पाएंगे और आपको यह अच्छे से याद हो पाएंगे तो आदी सभावन विराट उद्यो महावारत के अंतरगत प्राप्त होते हैं तो आप इनके नाम को अच्छे से याद कर लीजिए इन में से जो शांति परव है ये सबसे बड़ा परव है और जो महाप्रस्थानिक परव है ये सबसे छोटा परव है कई बार इनके विशे में भी प्रेश्ण पूछ लिया जाता है तो आप इनको याद रखिए अब पर्व के अनुसार विशे वस्तु का अध्यन करते हैं कि किन विशेयों का इंद में उलेख है तो जो आदी पर्व है उसमें 19 उपपर्व है और 233 अध्याएं हैं इसके अंतरगत जो दुशंत शकुंतला की प्रसिद कथा वस्तु है जो अभिज्यान शकुंतलम में जो हम पढ़ते रहते हैं जो हम पढ़ चुके हैं शकुंतलो उपाख्यान उसका जो विवेचन है वो आदी पर्व के अंतरगत किया गया है इसके अतिरिक्तिस में पांडव और कौर्वों के जन्म के सम्मंदित और उनके विवा से सम्मंदित विवरन प्राप्त होते हैं दूसरा पर्व है सभा पर्व इसके अंतरगत 10 उप पर्व हैं और 81 अध्याए हैं इसमें पांडवों की दिगविजय यात्रा का, जरासंद वद का, शिशुपाल वद का और जुए में युदिष्टिर की हार का वर्णन यहां पर प्राप्त होता है कि कैसे सभा होती है और सभा में जुए का प्रस्ताव रखते हैं, वो जुआ खेलते हैं और यहां पर युद पड़ता है उनको, तो इसमें 22 उपपर्व हैं, 315 अध्याय हैं, इसमें पांडवों के 12 वर्ष के वनवास का विवरन हैं, इसके अतिरिक्त सावित्री सत्यवाने की जो प्रसिद्ध कथा है, जो वट सावित्री पूजन के समय हम सुनते हैं, जो अभी अभी गई है, जेश वन पर्व में उल्लेखित है, इसके अतिरिक्त जैद्रत द्वारा द्रोपदी का हरण और इंद्र द्वारा कर्ण से कवच कुंडल मांगा जाना, इन सब विशेयों का विवेचन वन पर्व में हैं, उसके बाद विराट पर्व है, विराट पर्व में जो एक वर्ष का कर रहते हैं, उसका विवरण है, इसके अंतरगत पांच उपर्व हैं और वहतर अध्याए है, इसमें अज्यातवास के अतिरिक्त की चक व्ड़ का भी वरनन है पांचवा पर्व है उद्योग पर्व, उद्योग पर्व के अंतरगत दसुप पर्व है और 116 में अध्याय है, इसमें महाभारत के युद्ध की प्रिस्तावना वर्नित है उद्योग, उद्योग का तात्परिय है प्रवृत्त होना उद्यम के लिए कारे के लिए, तो महाभ सारत का युद्ध प्रारंब होता है इसमें पांच उपर्व और 122 अध्याएं हैं इसी के अंतरगत भगवत गीता का वर्णन यहां पर जब श्री कृष्ण अर्जुन के सार्थी बनकर उसके रथ को युद्ध स्थल के बीच में ले जाते हैं और अर्जुन जब किम किम से मना कर देता है तो उस वक्त भगवान श्री कृष्ण उसको कर्म के विशय में जो सिक्षा देते हैं जो दार्षनिक विवेचना है वो भगवत गीता के नाम से विश्व प्रिसिद्ध है और उसका विवेचन इसी भीष्म पर्व के अंतरगत किया गया है इसका नाम और जब भीष्म सरसहिया पर लेट जाते हैं तो ये भीष्म पर्व की समाप्ती यहां पर हो जाती है उसके बाद दुरौन पर्व आता है जहां पर दुरौनचारी सैनापती बनते हैं और पांच दिन तक युद्ध करते हुए मारे जाते हैं दुरौन पर्व के अंतरगत आठ उप पर्व है और 202 अध्याय है द्रोण वद के अतिरेक्त इस पर्व में अभिमन्यू जैद्रत गटोत कच की वद का भी वर्णन है द्रोण वद से दुखी होकर उनका जो पुत्र है अस्वत थामा वो नारायनास्तर का प्रयोग कर देता है और फिर कैसे स्री कृष्ण पांडवों की रक्षा उस नारायनास्तर से करते हैं इन सभी विशायों का विवे चंद्रोण पर्व के अंतरगत किया गया है आठवा पर्व है कर्ण पर्व इसमें छियान में अध्याय है इसका उप पर्वों में विभाजन नहीं है और ये ही इसकी विशिष्टा है तो जो मद्र नरेश है शल्य उनको कर्ण का सेनापती बनाया जाता है अब ये कथा विवेचित है आपने महावारत देखी भी होगी जो टीवी में आता था सीरियल इसके तिरिक्त हो सकता है आपने पड़ी भी हो तो आपको पता है कि कर्ण जो सूत पुत्र कहकर उसका अपमान उनको अपना सेनापती बनाता है उनको अपना सार्थी बनाता है और शल्य और करण में परसपर निंदक वाग युद का वर्णन भी इस पर्व के अंतरगत किया गया है अगला पर्व है शल्य पर्व जिसके अंतरगत शल्य सेनापती बनते हैं इसमें दो पर्व हैं और पै आ गया है तो कई तरह से यहां से प्रशन आ जाता है आप इसको अच्छे से पढ़िए और इसको थोड़ा सा दिमाग लगा कर पढ़िए दिमाग को खोल कर पढ़िए इसमें से इस तरह से प्रशन आ सकता है कि कितने सेना पती बनाए गए कौर्वों की सेना में तो आप देख विश्म से प्रारंब कीजिए भीश्म द्रौन करण शल्य तो चार सेनपती बनाएं इसके तिरिक्त अठारवे दिन युद्ध किस ने किया इस तरह का वर्णा ना सकता है यह शल्य कौन से प्रदेश का राजा था तो मद्र का था इस तरह से प्रश्णी यहां से आ सकते हैं दस्वा पर्व है सौप्तिक पर्व सौप्तिक का ताप्रे है सोते हुए इस पर्व में एक विशेश घटना का उलेख है कि पांडवों की सोई हुई सेना पर आकर्मन कर दिया जाता है कृपाचारे, कृत्वर्मा और अस्वत्थामा के द्वारा और जो द्रौपदी के पांडव मानकर युदिष्टरादी मानकर उनका उनकी हत्या कर दी जाती है वद कर दिया जाता है तो इस तरह की गटना का हुलेख सौप्तिक पर्व में प्राप्त होता है उसके बाद स्त्री पर्व है स्त्री पर्व में एक श्राद उपपर्व है जिसमें जो कुंती है व तो जब श्राद करने के अवसर पर कुंती युदिष्टर को कर्ण का सच बताती है कि वो मेरा ही पुत्र है वो तुमारा बड़ा भाई है तो तुमें उसका श्राद करना चाहिए तो कर्ण के विशे में युदिष्टर जब ऐसा सुनते हैं कि वो मेरा बड़ा भाई था तो बुखित हो जाते हैं क्रोधित हो जाते हैं और स्त्री जाती को शाप देते हैं कि माता आपने मुझसे इतनी बड़ी बात चुपाई तो मैं ये स्त्री जाती को शाप देता हूं कि अब के बाद वो अपने पेट में कोई बात नहीं पचा पाएंगी तो ये युदिश्टर के शाप का ही दतीजा है जो हम देखते हैं चलिए आगे चलते हैं बार्व पर्व है शांती पर्व महाबारत का सबसे बड़ा पर्व है महावारत का प्राण इसको कहा जाता है इसके अंतरगत राज धर्म, वर्ण धर्म, आश्रम धर्म, आपद धर्म इत्यादी का वर्णन किया गया है मोक्ष का प्रतिपादन भी इसके अंतरगत किया गया है एवं कुछ दाशनिक तत्वों का भी विवेचन इसके अंतरगत है जो पारासर गीता, हंच गीता, इत्यादी के नाम से प्रसिद्ध है तो शांती पर्व की ये प्रमुकता है इसके विशे में आप याद रखिए तेरवा पर्व है अनुशाशन पर्व इसमें मुख्य रूप से जो धर्म शास्त्री उपदेश है उनका वर्णन है भीश्म द्वारा सरसाईया पर युदिश्टर आदी को जो उपदेश दिया गया है वो अनुशाशन पर्व के अंतरगत फरणित है इसके अतिरिक्त शिव सहस्त्र नाम स्तोत्र और विश्नु सहस्त्र नाम स्तोत्र का वर्णन भी अनुशाशन पर्व के अंतरगत किया गया है चोदेवा पर्व है आश्वमेधिक पर्व इसके अंतरगत व्यास के आदेश से जो युदिष्ट्र है वो अश्वमेद यग्या करते हैं और अर्जुन यग्याश्व की रक्षा करते हैं इत्यादी फिशयों का वर्णन है इसके अंतरगत अनुगीता नामक उपपर्व में दर्शन सास्त्रिय सामगरी भी प्राप्त होती है तो इन पर्वों को याद करने में कोई जादा कठिंता नहीं है क्योंकि इनकी विशेवस्तु के अनुसार ही इनके नाम भी रखे गए हैं जैसे देखिए आश्रम वासिक प सोलेवा पर्व है मौसल पर्व मौसल वर्व के अंतरगत यदुवंश का नास हो जाता है और गांधारी एक प्रसंग आता है कि गांधारी को अपनी आखों पर वो पट्टी बांदी थी अपने पती के लिए क्योंकि उसके पती अंदे थे तो उसने प्रण लिया था कि मेरे पती अंदे है तो मैं भी अपनी आखों पर पट्टी बांदूगी किसी को नहीं देखूंगी तो ऐसा करने से उस पती व्रता धर्म के कारण उसके अंदर एक शक्ति उत्पन हो गई थी कि उस वो अपनी खुली आखों से जिसको भी देखती वो भस्म हो जाता तो ऐसा एक प्रसंग है कि वहाँ पर उन्होंने गांधरी पांडवों को बुलाती है वह उसा प्रसंग आया है वहाँ पर श्री कृष्ण उनके जो वो गांधरी जो करना चाती थी उस योजना को विफल कर देते हैं वो बचा लेते हैं भीम को तो गांधरी वहाँ पर कुद्ध होकर औ मौशल पर्व में यदुवंश के नाश का जो गांधरी का शाप है वो सत्य हो जाता है और यदुवंश का जो विनाशक है मूशल उसके नाम पर ही ये पर्व मौशल पर्व कहलाता है और उस मौशल के बाण से ही श्री कृष्ण की भी मृत्यू हो जाती है वो उनके पैर में लगता है मान। तो मोशल पर्व जो है वो यदुवंच के विनास से संबंदित है। सत्रवा पर्व जो है महाप्रस्थानिक पर्व यह महाभारत का सबसे छोटा पर्व है। इसके अंतरगत पांडवों की हिमाले यात्रा का वर्णन है कि सारे पांडव हिमाले की तरफ चले जाते हैं उनके साथ एक कुत्ता भी जाता है इस तरह का एक वरंण है धीरे धीरे कर गिरतेसा घुषर्अ कि और युदिश्टर सशरीरा पिक्रण में पहुंचते हैं तो इस तरह का वर्णन queries महा प्रस्थानिक पर्व में प्राप्त होता है एंतिंध जो पर्व है वह स्वर् पर्व इस पर्व के अंतरगत युदिष्टिर स्वर्ग में पहुंच गए हैं और वहां पर वो देवदूत के साथ जाकर नरक में अपने अनुजों के करण करुण कृंदन को सुनते हैं वो वृत्तांत यहां पर वर्णित है दूसरा वो स्वर्ग में कृष्णादी से उनका मिलन होता है महाभारत का महत्मे इस पर्व के अंतरगत बताया गया है महाभारत का सार इस पर्व के अंतरगत बताया गया है और उस सार को भारत सावित्री भी कहा जाता है तो यह महाभारत की विश्य वस्तू है तो आप एक दो बार जब इसको बढ़ेंगे तो बहुत ही आ पूछ लिए जाते हैं अब महावारत जो है वो एक एतिहासिक महाकाव्य है जिसका प्रभाव संस्कृत साहित्य पर अत्तिधिक पड़ा है तो इसके अंतरगत कुछ ऐसे विशिष्ट विवरण हैं कुछ ऐसे विशिष्ट ग्रंथात्मक अंश हैं जिनके आधार पर बहुत स सारी रिचनाई हुई हैं तो कौन-कौन से मुख्य हैं उसके विशे में भी हम देख लेते हैं सबसे पहला है प्रिसिद्ध शकुंतलो उपाख्यान जिसका वरणन आधीपर्व में किया गया है आधीपर्व के 68-64 अध्याय तक शकुंतलो उपाख्यान वरणित है जिसमें पूरू वंशी दुश्यंत और शकुंतला की काश्यान दूसरा प्रिसिद्ध आख्यान यहां पर प्राप्त होता है नल से संबंदित आख्यान नलो पाख्यान ये वनपर्व में तरेपन से 89 अध्याय तक वरणित है इसमें निशद देश के राजा नल और विधर्व राज की पुत्री दम्यंती की प्रेम कथा वर्णित है कि कैसे नल दम्यंती के सौंदरे का सुनकर उसके प्रती आक्रिष्ट हो जाते हैं और फिर हंस को वहां पर भेजते हैं और हंस से नल के गुणों का वर्णन सुनकर जो दम्यंती है वो भी उनके प्रती अनुरक्त हो जाती है आसक्त हो जाती है और फिर उसके स्वयमवर में पाँच देवता जो चार देवता है वो उसको दूद बना कर भेजना चाते है नल को इस तरह की जो कथा है वो वनपर्व में वरणित है और उसी के आधार पर श्री हर्स ने नैश्दिय चरित की रचना की है तीसरा महाभारत में राम उपाख्यान भी प्राप्त होता है इसके अंतरगत वन बर्व में 274 से 291 अध्याय तक राम उपाख्यान प्राप्त होता है जिसमें युदिष्टर को सांत्वना देने के लिए मारकंडे मुनी राम के विशे में उसको प्रसंग सुनाते है तो इसमें उत्तरकान से पूर्व तक की कथाओं का ही वर्णन है राम उपाख्यान से ये अनुमाल लगाया जाता है कि जो रामायन है वो महाभारत से पूर्व थी राम महावारत काल से पूर्व हुए थे और इसी लिए रामो पाख्यान का वर्णन यहाँ पर है इसके अतिरिक्त सावित्री से सम्मंदी जो पाख्यान है वो भी इसके अंतरगत वर्णित है वनपर्व में दोसो बयान में से दोसो निन्यान में अध्याय तक इसका वर्णन है जिसे मारकंडे रिशी ने सुनाया था इसके अंतरगत जो सावित्री सत्यवान की कथा है कि कैसे सावित्री सत्यवान से विवा कर लेती है और अंधे जो उनके ससुर है उनके लिए नेत्र मांग लेती है वापिस उनका राज्ये प्राप्त हो जाता है इस तरहे की जो कथा है वो वनपर्व में वर्नित है पांचवा जो प्रिसिद्ध भगवत गीता है उसका विवरण भी महावारत में है भीश्म पार्व के अंतरगत 25 से और 42 वे अध्याय तक जो वर्णन है वो भगवत गीता के नाम से जाना जाता है भगवत गीता को उपनिशदों का सार भी कहा जाता है ये विश्व प्रिसिद्ध है और अनेक भाषाओं में रूपांतरित रचना है इसके अतिरिक्त कुछ अन्य प्रमुख गरंथ हैं जो महावारत की कथा को महावारत की कथा में जो वर्णित प्रसंग है उनको आश्रित करके लिखे गए हैं तो कुछ कौन कौन से प्रमुख है किरातार जूनियम है जो महाकवी भारवी द्वारा लिखा गया है इसके अतिरिक्त शिशु पालवद है साभापरों में जिसका प्रसंग आता है शिशु पालवद का उस कथा को आश्रे करके माग ने इस पर महाकाव्य लिखा है और किरातार जूनियम शिशु पालवद और नैश्टिय चरितम ये तीनों व्रहत त्रही के अंतरगत आते हैं इनके अतिरिक्त शेमेंद्र के द्वारा भारत मंजरी की रचना की गई है वामन भट के द्वारा नला भ्युद्ध्य की रचना की गई है महाकवी भास ने बहुत सारे रूपक महावारत की कथा से प्रेरित होकर लिखे है ये हैं धूत गटोत कच, धूत वाक्य, कर्णभार, मद्यम व्यायोग, पंचरात्र, उरुभंग और बालचरित इसके अतिरिक्त बट नारायन द्वारा रचित वेनी संघार भी प्रिसुद्ध नाटक है जो महावारत की कथा को आश्रित करके लिखा गया है और राज सेखर द्वारा रचित बाल भारत भी प्रिसिद्ध है तो इसके अतरिक तो और भी हैं लेकिन ये महत्वपूर्ण हैं जिनके विशय में कई बार परिक्षा में प्रश्ण पूछ लिया जाता है अब यहां से किसी भी तरह से प्रश्ण आ सकता है तो आपको ये पता होना चाहिए कि इनकी जो कथाएं हैं महाभारत से उनका जो प्र मुख टीका कार है कुछ प्रसिद्ध टीकाएं हुई है जिनके विशय में भी परिक्षा में प्रश्ण पूछ लिया जाता है तो वो कौन-कौन से है सबसे पहले हैं नीलिकंट ये महाभारत के सरवाधिक लोकप्रिय टीका कार है इन्होंने भारत भावदीप नामक टीका लिखी है तो नीलिकंट का नाम आप स्पेशली याद रखी जो बंबई संसकरण है महाभारत का वो नीलिकंट की टीका के साथ ही प्रकाशित होता है तो नीलिकंट इनके प्रसिद्ध लोकप्रिय टीका कार है इसके विशय में आप याद रखिए दूसरे हैं देव स्वामी इनकी जो ज्यानदीपिका नामक्टीका है वो उपलब्ध प्राचीनितम टीका है तो इनको भी आप याद रखिए इसके अतिरिक्त वैशंपायन है जिनकी टीका केवल शांती पर्व पर प्राप्त होती है चोथे हैं विमल बोध जिनोंने विशम, स्लोकी या दुर्गहटार्थ प्रकाशिनी नामक्टीका महावारत पर लिखी है नायन सरवग्य, चतुरभुज मिश्र और अरजुन मिश्र इनकी टीकाएं भी महावारत पर प्राप्त होती हैं अब महावारत से संबंदित कुछ प्रमुक सुक्तियां हैं जो प्रचलित भी है और जिनके विशे में परिक्षा में प्रश्ण भी पूछ लिया जाता है तो यहीं पर हम उनका अध्यन कर लेते हैं कि कौन-कौन सी प्रिसिद्ध सुक्तियां महावारत में लिखी गई हैं वर्नित हैं तो सबसे पहली है अहिंसा परमो धर्मा यह जो जैन धर्म का आपको लगता है कि उनका धेव आक्य है यह महावारत में उलेखित है अहिंसा परमो धर्मा दूसरी है सर्व धर्मा राज धर्म प्रधाना सभी धर्मों में राज धर्म प्रधान होता है तीसरी जो सुक्ती है personally मुझे बहुत पसंद है और मेरी सबसे फेवरेट सुक्ती है आत्मनह प्रतिकूलानी परेशामन समाचरेत जैसा आपको पसंद नहीं हो ऐसा वेवार दूसरों के साथ नहीं करना चाहिए तो ये जो सुक्ती है ये भी महाभारत में वर्णित है चोथी सुक्ति है बहुदारश्य धर्मश्य न इह अस्ती विफला क्रिया पांचवी सुक्ति है यतो धर्माह ततो जयह जहां धर्म है वहां जय है धर्म की ही जय होती है और महाबारत में जो प्रमुखिन का प्रितिपाद्य है वो यही है यहां पर अधर्म पर धर्म की जीत को बताया गया है तो धर्म विश्यक विवेचना महाभारत में प्रमुक्तया प्राप्त होती है छटी सुक्ति है धारनात धर्म इतियाहू धर्मों धार्यते प्रजाव धारन करने के कारण धर्म कहा जाता है और धर्म से ही प्रजा को धारन किया जाता है, तो यह सुकती भी महाभारत में वर्नित है, नास्ति मात्री समो गुरू, माता के समान कोई गुरू नहीं है, इसके अतरिक्त सरवह सर्वम्न जानाती सर्वग्यो नास्ति कष्चन अगर आपने इस सुक्ति को अपने मन में बैठा लिया तो फिर आप जीवन में कभी असफल नहीं होंगे कभी निराश नहीं होंगे कि जो सभी व्यक्ति सब कुछ नहीं जानते सरवग्य कुछ नहीं होता मुझे हो सकता है कुछ विशय आते हों लेकिन कुछ विशयों का मुझे भी ज्यान नहीं है इसी प्रकार हो सकता है कुछ विशय आपको आते हों और कुछ आपको नहीं हाते हों तो प्रतेक व्यक्ति को प्रतेक विशय का ज्यान नहीं हो सकता हर कोई व्यक्ति सर्वग्य नहीं हो सकता गुरुना चैव सर्वेशाम माता परम एको गुरु यहाँ पर माता की महत्ता का भी अत्यदिक वर्णन है और माता के विशे में कई सुक्तियां यहाँ पर प्राप्त होती है माता को यहाँ पर परम गुरु बताया गया है कहा गया है विवाहा नाम ही रंभोरू गांदर्व श्रिष्ट उच्यते विवाहों में जो गांदर्व विवा है वो श्रिष्ट तम विवा है तो यहां पर प्रेम विवा को गांदर्व विवा को श्रिष्ट विवा बताया गया है तो यह प्रिसिद्धु सूप्तियां है इ उनके संबंद में भी प्रश्ण पूछा जा सकता है। तो महाभारत से संबंदी जितने भी महतवूर्ण विश्य हो सकते हैं, जितने भी महतवूर्ण आसपेक्ट हो सकते हैं, उन सभी का अध्यन हमने इस वीडियो में किया है, तो आप इस वीडियो को अच्छे से देखिए, जहान से देखिए, बार-बार इसका रिवीजन कीजिए, क्योंकि यहां से अवश्य ही प्रस्टन पूछा जाएगा तो इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं, अगर आपको यह पसंद आया है, तो आप इसे लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, और बेल आइकन को भी प्र निवाद